Hello friends, welcome back to my kitchen. हाजिर हूँ मैं आप सबके लिए लेकर एक बहुत ही मज़ेदार सी recipe जिसका नाम है Chicken Bhuna Masala. Chicken Bhuna Masala बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर एक किलोग्राम Chicken, जिसको हम लोग मैरिनेट कर लेंगे। मैंने डाला है यहाँ पे वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून डाला है हल्दी पाउडर, साथ में डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। और इसे डालने के बाद हम लोग डालेंगे नमक और इसे बहुत अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। और मिक्स करके हमें एक से डेढ़ घंटे के लिए इस Chicken को सेट होने के लिए छोड़ देना है। साथ में लिया है मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले, तो मैंने यहाँ पे लिया है दो साबुत लाल मिर्च, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च। अब हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं Chicken Bhuna Masala. तो मैंने यहाँ पे डाला है पैन में ऑयल। मैंने, मैं यहाँ पे सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे ये Chicken Bhuna Masala जो है वो सरसों के तेल में बहुत ही मज़ेदार बनता है। तेल हमारा जो है वो गर्म हो चुका है। अब हम लोग इसमें सारे खड़े मसाले को डाल देंगे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे चॉप कर लिया था चॉपर में, आप भी चॉप कर लेना। प्याज को हमें लो से मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है, ताकि जिससे जो मसाले का टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करना है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन हमें टाइम लगाना है और प्याज को बहुत अच्छे से एकदम लो से मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो बस इसी तरीके से आप चम्मच को चलाते रहें, नहीं तो प्याज जो है वो कहीं से पकेगा और कहीं से नहीं पकेगा। तो हमें बराबर इसको चलाते रहना है। और जब हमारा प्याज बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं, मतलब बहुत अच्छे से जब फ्राई हो जाएगा, तब हम लोग इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट। अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल के इसे भी अच्छे से प्याज के साथ भून लेना है। उसके बाद डालेंगे हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटो, टमाटर को मैंने चॉप कर लिया था। इसे भी प्याज की तरह ही चॉप करेंगे।
और इसे भी बहुत अच्छे से हमें प्याज, मसाले और टमाटर को बहुत अच्छे से भुनना है। दोस्तों, हम सब यहाँ बना रहे हैं Chicken Bhuna Masala, जिसका नाम ही है भुना मसाला, उसे तो बहुत अच्छे से भुनना ही भुनना है। तो हम इसमें डाल देंगे टमाटर। डालने के बाद हम लोग इसमें ज़रूर डालेंगे थोड़ा सा नमक, जिससे टमाटर जो है वो अच्छे से गल जाए। और इसे बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से, बहुत प्यार से इसे चलाते रहना है और इसे बहुत आराम से भुनना है। आप यहाँ पे बिल्कुल भी जल्दी जल्दी मत करना, नहीं तो जो आपके भुना मसाला है वैसा Chicken नहीं बन पाएगा। तो हमें बहुत आराम से और बहुत अच्छे से इन सभी मसालों को भुनना है।
आप जितने प्यार से इसे भुनेंगे इसका टेस्ट उतना ही लाजवाब आएगा। तो आपको बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करना, आपको इसको आराम से बहुत ही प्यार से भुनते रहना है।
जब हमारा मसाला भुन जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे अपना मैरिनेट किया हुआ Chicken. Chicken डाल के बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बहुत ही थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि Chicken ऑलरेडी अपना पानी बहुत ज़्यादा रिलीज़ करने वाला है। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे बहुत अच्छे से मिलाकर और इसे ढक करके हमें लगभग 20 से 25 मिनट तक कुक करना है, ताकि जो Chicken अपना पानी रिलीज़ करे वो सभी पानी को हम, जितना पानी जो Chicken रिलीज़ करेगा उन सभी पानी को हमें जलाना है और इसे ढक करके 20 से 25 मिनट तक पकाना है। 20 से 25 मिनट होने के बाद देखिए Chicken जो है अपना वो पूरा पानी रिलीज़ कर चुका है। अब इसे हमें खोल करके ढक्कन को हटाकर बहुत ही गैस के फ्लेम को तेज़ करके और इसके सारे पानी को जला देना है, क्योंकि दोस्तों हमें यहाँ पे ग्रेवी बिल्कुल भी नहीं रखना, पानी बिल्कुल भी नहीं रखना, क्योंकि हम लोग बना ही रहे हैं Chicken Bhuna Masala. तो इस मसाले को बहुत ही अच्छे से Chicken के साथ भून लेंगे। आप यहाँ पे देखिए Chicken की जो पीसेस है वो बहुत अच्छे से गल चुकी है और मसाला जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबको मेरी आज की recipe पसंद आई होगी। आप एक बार इस recipe को ज़रूर बनाना। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये recipe बहुत ही पसंद आने वाली है। आप सब बनाएंगे तो आपके घर वाले ज़रूर खुश हो जाएंगे। तो आप इस recipe को बनाइए और कैसा बना है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। तो बस उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी recipe आप सबको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। फाइनली इसको हम लोग गार्निश कर लेंगे कोरिएंडर लीफ और हरी मिर्च के साथ। बस ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है।